प्रिय विद्यार्थियों, आज हम एक नए विषय पर बात करेंगे और वह विषय है Bhartiya Samajik Sanrachna ki vividhata, diversity of Indian social structure. इस विषय के अंतर्गत हम भारत में विविधता यानी डाइवर्सिटी इन इंडियन सोसाइटी, उसके अंतर्गत हम जलवायु संबंधी विविधताएँ देखेंगे, धार्मिक विविधताएँ, फिर भाषा संबंधी विविधताएँ, सांस्कृतिक विविधताएँ, जनसंख्या संबंधी विविधताएँ, क्षेत्रीय विविधताएँ और फिर राजनीतिक विविधताएँ। और इन सारी बातों को हम समाप्त करेंगे सारांश के रूप में। तो हम प्रारंभ करें भारतीय समाज में किस प्रकार की विविधताएँ हैं। तो जब कभी हम भारतीय समाज और संस्कृति की बात करते हैं तो इसमें दो चीज़ें हैं, एक भारतीय समाज और दूसरा उसकी संस्कृति। संस्कृति की बात करते हैं तो हम कहते हैं संस्कृति मनुष्य के रहन सहन का तरीका है, यानी जैसे मनुष्य रहता है, यानी उसकी वेशभूषा, खान पान, आदतें, प्रथाएँ, परंपराएँ, रूढ़ियाँ, मूल्य इत्यादि इत्यादि, ये सब जब मिल जाती हैं तो हम कहते हैं यह संस्कृति है। और इस संस्कृति को मनुष्य अपनाता है जब समाज के अंतर्गत रहता है तो, क्योंकि संस्कृति सीखी जाती है, जन्म के साथ उसे प्राप्त नहीं होती। इसलिए हम कहते हैं कि मनुष्य संस्कृति में पैदा होता है, संस्कृति के साथ नहीं। और दूसरा जो शब्द है वो है भारतीय समाज, इंडियन सोसाइटी। और जब कभी हम भारतीय समाज की बात करते हैं तो एक विशाल लोकतांत्रिक राष्ट्र है जो कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक फैला हुआ है और गुजरात के रण प्रदेश से पूर्वोत्तर राज्य तक फैला हुआ। इसकी इतनी विशाल सीमा है जिसमें रहने वाले लोग जो हैं उनकी अलग-अलग पहचान है, अलग-अलग उनकी प्रथाएं परंपराएं हैं, अलग-अलग उनकी आदतें हैं, उनका खान-पान का तरीका अलग है, उनके धर्म अलग है, उनकी वेशभूषा अलग है। तो इन सारी बातों को हम कहते हैं ये विविधताएं ही विविधताएं हैं। ठीक उसी प्रकार जैसे एक पेड़ जिसकी अनेक टहनियाँ, शाखाएँ और पत्तियाँ होती हैं जो ऊपरी तौर पर हमको विविधता के दर्शन कराती हैं, और जब उसी पेड़ की मूल में जाकर देखें तो वह एक जड़ से जुड़ी हुई है। तो ये विविधता जो है वह एकता में समाहित है। इसी प्रकार की विशेषता है भारतीय समाज और संस्कृति की, जिसे हम विविधता में एकता कहते हैं। और उसी पर आज हम चर्चा करेंगे। तो हम कहते हैं कि भारतीय समाज एवं संस्कृति मानव समाज की अमूल्य निधि है।
विश्व के विभिन्न भागों में रहने वाले लोगों ने अपनी भिन्न भिन्न भौगोलिक एवं प्राकृतिक परिस्थितियों के कारण अलग अलग प्रकार की संस्कृतियों को जन्म दिया। अपने लंबे इतिहास में भारत के निवासियों ने एक ऐसी सामाजिक संरचना तथा इसमें संस्कृति का विकास किया जो अपने आप में मौलिक, अनूठी एवं विश्व की अन्य संस्कृतियों एवं समाज व्यवस्थाओं से भिन्न है। यानी भारतीय समाज की अपनी पहचान है, भारतीय संस्कृति की अपनी पहचान है और हम कहते हैं कि ये बहुत प्राचीन संस्कृतियों में से एक है। जब विश्व के अधिकांश राष्ट्र अज्ञानता के अंधकार में भटक रहे थे, उस समय भारतीयों ने ज्ञान का प्रकाश लोगों तक पहुंचाया, उनको सभ्यता का पाठ पढ़ाया। इतनी प्राचीन संस्कृतियों में से एक संस्कृति है भारतीय समाज की संस्कृति। इस विचित्र व अनूठी संस्कृति की अपनी कुछ विशेषताएँ हैं, उनमें प्राचीनता तथा स्थायित्व, सहिष्णुता, समन्वय, आध्यात्मवाद, पुरुषार्थ, कर्म व पुनर्जन्म, ऋण एवं यज्ञ, संस्कार, वर्ण व्यवस्था, आश्रम व्यवस्था, जाति व्यवस्था, संयुक्त परिवार, धर्म की प्रधानता, अनुकूलनशीलता, सर्वांगीणता के साथ साथ विविधता में एकता। यानी भारतीय समाज की संस्कृति पर नज़र डालें तो हमको लगता है यहाँ अनेक विशेषताएँ हैं और हम कहते हैं यहाँ पर सौहार्द है, अनेक धर्म के लोग एक साथ रहते हैं। यह संस्कृति अति प्राचीन संस्कृति है, इसमें अनुकूलनता भी है, यानी अन्य लोगों को अपने में समाहित करने की जो विशेषता है कि बाहर के कई लोग आए, आक्रमणकारी भी आए, जिसमें शक आए, हूण आए, यहूदी आए, अंग्रेज आए, मुसलमान आए, उन सबको अपने में आत्मसात किया। यह अपनी एक विशेषता है। इसके साथ यहाँ पर कर्म की प्रधानता है, जन्म और पुनर्जन्म की बात हम लोग करते हैं, यहाँ धर्म की बात भी हम लोग करते हैं और धर्म के अनुसार आचरण करने पर भी हम जोर देते हैं। साथ में आश्रम व्यवस्था भी है, पुरुषार्थ भी है, संस्कार भी है, यहाँ की अपनी विचित्र व्यवस्था जाति व्यवस्था भी है और संयुक्त परिवार व्यवस्था भी। इन सारी विशेषताओं के साथ साथ एक प्रमुख विशेषता है और वह है यूनिटी एंड डाइवर्सिटी, विविधता और एकता। उसी पर आज हम बात करेंगे कि विविधताएँ किन किन क्षेत्रों में हमें दृष्टिपात होती है। जब हम भारतीय समाज में विविधता की बात करते हैं तो भारत एक विशाल लोकतांत्रिक राष्ट्र है जो कश्मीर से कन्याकुमारी तक तथा कच्छ के रण से पूर्वोत्तर राज्य तक इसकी सीमा फैली हुई है। यहाँ अनेक जातियों एवं उपजातियाँ पाई जाती हैं। जाति व्यवस्था में ऊंच नीच का एक संस्तरण पाया जाता है।
अलग अलग धर्म के मानने वाले अलग अलग भाषा भाषी अनेक प्रकार की प्रथाएँ, परंपराएँ, रूढ़ियाँ, मूल्य पाई जाती हैं। यहाँ कोई हिंदू है तो कोई मुसलमान, कोई ईसाई है तो कोई सिख, बौद्ध है या जैन धर्म के लोगों का यहाँ पर निवास स्थान है। यहाँ जलवायु संबंधी भिन्नताएँ भी कम नहीं हैं। अलग अलग क्षेत्रों के लोगों का रहन सहन, खान पान, वेशभूषा में भी कई प्रकार की भिन्नताएँ दृष्टिगत होती हैं। यानी जब कभी हम भारतीय समाज पर नज़र डालते हैं तो यहाँ पर जिस तरह की भौगोलिक विविधताएँ हैं, कश्मीर में बहुत अधिक ठंड पड़ती है, बहुत अधिक बर्फ़ गिरती है, तो दक्षिण में जाएँ तो वहाँ पर बहुत अधिक गर्मी का प्रकोप है। राज राजस्थान के और गुजरात के रण प्रदेश में जाएँ, डेजर्ट में जाएँ तो यहाँ धूल भरी आंधियाँ चलती हैं और पूर्वोत्तर राज्यों में जाएँ तो वहाँ पर वर्ष के अधिकांश माह में बरसात होती है। ऐसे भौगोलिक क्षेत्र का जो रूप है वो भारत है। यहाँ पर अलग अलग धर्म के लोग भी हैं। हिंदू धर्म के अनुयायी मंदिरों में जाकर अपनी धार्मिक भावनाओं को प्रकट करते हैं तो मुसलमान मस्जिद में जाकर अपनी धार्मिक भावनाओं की प्रस्तुति करते हैं। इसी तरह यहाँ अनेक जातियाँ भी हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, और फिर इनकी उपजातियाँ भी हैं। ऐसी अनेक जातियों के लोग यहाँ पर निवास करते हैं जिनकी अपनी अलग अलग प्रथाएँ हैं, अलग अलग परंपराएँ हैं, उनकी अलग अलग रूढ़ियाँ हैं, अलग अलग मूल्य हैं और अलग अलग वेशभूषा। इन सबको अगर हम कहते हैं तो यह है भारतीय समाज की विविधताएँ। भारतीय समाज की संरचना को जब देखते हैं तो उसमें हमें अनेक विविधताओं के दर्शन होते हैं। उनमें सबसे पहली जो विविधता है वो है जलवायु संबंधी विविधता यानी क्लाइमेटिक डाइवर्सिटी। भौगोलिक दृष्टि से भारत पाँच बड़े प्राकृतिक खंडों में विभाजित है। उत्तर का पर्वतीय क्षेत्र या प्रदेश, उत्तरी भारत का बड़ा मैदान, दक्षिण का पठारी क्षेत्र और राजस्थान का मरुस्थल समुद्र तटीय मैदान, यानी भौगोलिक दृष्टि से ये अलग अलग रूप को दर्शाता है। इसके साथ इन विभिन्न क्षेत्रों में जलवायु संबंधी काफ़ी विविधताएँ दिखाई देती हैं। मैदानी क्षेत्रों में मौसम परिवर्तन के साथ साथ तापमान में भी काफ़ी परिवर्तन होता रहता है। समुद्री तटों पर मौसम करीब करीब एक सा रहता है, यानी जो हमारा भौगोलिक क्षेत्र है जहाँ पर कभी बहुत अधिक बरसात है तो कभी बहुत अधिक गर्मी है तो कभी मौसम बहुत सामान्य स्तर का रहता है। ये सारी की सारी स्थितियाँ जो है ये जलवायु संबंधी विविधता का पाठ पढ़ाती है। जहाँ पर पहाड़ी क्षेत्रों में सर्दी वर्ष में काफ़ी पड़ती है तथा वहाँ मैदानी एवं रेगिस्तानी प्रदेशों में गर्मी, इन्हीं भिन्नताओं के कारण ही यहाँ के लोगों के रहन सहन खान पान व वेशभूषा में काफ़ी विविधताएँ देखने को मिलती हैं। तो जिस प्रदेश में बहुत अधिक ठंड पड़ती है, सर्दी का बहुत अधिक प्रकोप है, वहाँ पर लोगों का रहन सहन अलग प्रकार का है। वहाँ की वेशभूषा, वहाँ का खान पान भिन्न प्रकार का है और जहाँ बहुत अधिक गर्मी पड़ती है, वहाँ पर लोगों का पहनावा अलग है, उनका खान पान अलग है और खान पान का सीधा संबंध हम जलवायु के साथ देखते हैं। जैसे राजस्थान में बहुत अधिक गर्मी पड़ती इसलिए यहाँ पर फ़सल में बाजरी बहुत अधिक होती है, इसलिए लोग बाजरी का भोजन अधिक पसंद करते हैं। जैसे जैसे हम राजस्थान से गुजरात की ओर जाएँगे तो वहाँ पर पानी भी बहुत है, इसलिए वहाँ बाजरी नहीं, वहाँ पर चावल की खेती अधिक होती है, इसलिए गुजरात के रहने वाले लोग दाल के साथ चावल का उपभोग अधिक करते हैं। फिर हम साउथ में जाएँ, दक्षिण भारत में जाएँ तो वहाँ की जलवायु अलग है तो वहाँ पर चावल के साथ साथ नारियल, इसलिए नारियल और चावल दोनों का भोजन उनका प्रिय है। तो ये सब अलग अलग प्रकार के भोजन जो हैं वो जलवायु के साथ हैं और उसी से उनका पहनावा, उनकी मानसिकता और उनका रहन सहन सब अलग अलग दिखाई देता है। इसी तरह की बात हम करें तो धार्मिक विविधताएँ भी हैं, रिलीजियस डाइवर्सिटीज़। भारत एक ऐसा देश है जहाँ के निवासी विभिन्न धर्मों के अनुयायी हैं। यहाँ हिंदू धर्म, जैन, सिख, बौद्ध, इस्लाम तथा पारसी धर्म के मानने वाले निवास करते हैं। हिंदू धर्म के लोग भी वैष्णव, शैव तथा शाक्त आदि में विभक्त हैं। इन सभी धर्मों के अनुयायियों की अपनी अपनी धार्मिक भावनाएँ तथा उसकी अभिव्यक्ति भी अलग अलग है। हिंदू मंदिर में जाता है तो इस्लाम धर्म के लोग मस्जिद में, सिख गुरुद्वारे में तथा जैन देरासरों में तथा बौद्ध बौद्धालय में जाकर अपनी धार्मिक विश्वास की अभिव्यक्ति करते हैं। यानी भारतीय समाज की संस्कृति का जो महत्वपूर्ण अंग है वो है धर्म। धर्म को अगर हम परिभाषित करें तो हम कह सकते हैं कि टाइलर के अनुसार धर्म आध्यात्मिक शक्ति में एक विश्वास है। Religion is belief in supernatural world. एक विश्वास है और उस विश्वास की अभिव्यक्ति कैसे करें, उसकी प्रस्तुति कैसे करें, ये अलग अलग धर्म के अनुयायी अलग अलग तरीके से करते हैं। जैसे हिंदू अपनी विश्वास को प्रकट करने के लिए मंदिर में जाता है, ईश्वर के सामने हाथ जोड़ता है, दंडवत प्रणाम करता है, पुष्प अर्पित करता है, ज्योत प्रज्वलित करता है। तो वहीं पर मुसलमान जब मस्जिद में जाता है तो अपने अल्लाह को याद करता है और वही जब सिख जाता है गुरुद्वारा में तो शब्द कीर्तन करता है और जब चर्च में जाता है ईसाई धर्म का अनुयायी तो वह अपने जीसस क्राइस्ट को याद करता है। ये सब अपने अपने तरीके से अपनी भावनाओं को प्रस्तुत करते हैं। ये सब हमको धार्मिक विविधताओं को दिखाते हैं। इसके साथ साथ जो तीसरी प्रमुख विविधता है वो भाषा संबंधी विविधताएँ, डाइवर्सिटीज़ ऑफ लैंग्वेज। भाषा विचारों का संप्रेषण का आधार है। भाषा ही संस्कृति का हस्तांतरण करती है।
भारत विभिन्न भाषाई लोगों का देश है। यहाँ अनेक भाषाएँ एवं बोलियाँ प्रचलित हैं। भारतीय संविधान द्वारा 22 भाषाओं को मान्यता दी हुई है। इन भाषाओं में गुजराती, आसामी, बंगाली, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, सिंधी, तमिल, उर्दू, तेलुगु, बोडो, डोंगरी, मैथिली, संथाली प्रमुख हैं। इन 22 मान्यता प्राप्त भाषाओं के अलावा एक हज़ार छः सौ बावन मातृभाषाएँ हैं। इनमें एक सौ बावन बोलियाँ अधिक लोगों द्वारा बोली जाती है। साधारणतः प्रत्येक भौगोलिक क्षेत्र या उपक्षेत्र की अपनी पृथक भाषा या बोली है। अतः स्पष्ट है कि भारत में भाषाई विविधताएँ हैं। जब भाषाई विविधताओं की बात करते हैं तो हमारी एक कहावत है, हर पाँच कोस पर बोली बदल जाती है। यानी एक स्थान से चलकर दूसरे स्थान तक जाते हैं तो हमको वहाँ पर बोली दूसरे प्रकार की मिलती है। ऐसा भाषाई विविधता वाला देश भारत है, जहाँ पर अनेक भाषाओं के बोलने वाले लोग निवास करते हैं। जैसे हम राजस्थान में रहते हैं तो यहाँ पर हिंदी, तो गुजरात में जाएँगे तो गुजराती, बंगाल में जाएँगे तो बंगाली भाषा भाषी लोग रहते हैं, जिनकी अलग उच्चारण की स्थिति है, क्योंकि भाषा एक संप्रेषण का माध्यम है और हम संस्कृति का वाहक भी कहते हैं, अपनी संस्कृति को हम हस्तांतरित करते हैं भाषा के माध्यम से। तो भाषा जो है वो अनेक प्रकार की यहाँ पर बोली जाती हैं और भारत में संविधान द्वारा भी 22 भाषाओं को मान्यता प्राप्त भाषाओं में सम्मिलित किया है और हम अनेक भाषाओं के साथ साथ बोलियों को भी लेते हैं, जिनको हम मातृभाषा या मदर टंग भी कहते हैं, जो अनेक प्रकार की हैं। इन सारी भाषाओं को लें तो हजारों की संख्या में यहाँ पर बोलियाँ हैं जो अधिकांश लोग द्वारा यहाँ पर बोली जाती हैं, जो अपनी विचारों का, अपनी भावनाओं का संप्रेषण दूसरे लोगों तक करते हैं। तो इस प्रकार से भाषाई क्षेत्र की बात करें या भाषाओं की बात करें तो यहाँ पर भाषाई विविधताएँ भी हमें दिखाई देती है। इसके साथ साथ सांस्कृतिक विविधताएँ भी हैं, कल्चरल डाइवर्सिटीज़ हैं। भारत एक ऐसा विशाल राष्ट्र है जहाँ प्रथाओं, वेशभूषा, खानपान, रहन-सहन, कला आदि में काफ़ी विविधताएँ दिखाई देती हैं। जहाँ तक वेशभूषा का प्रश्न है, उत्तर एवं दक्षिण के लोगों की, ग्रामीण एवं नगरीय लोगों की, हिंदू और मुसलमानों की, परंपरावादी एवं आधुनिक कहे जाने वाले लोगों की वेशभूषा में काफ़ी विविधताएँ दृष्टिगत होती हैं।
खान पान की दृष्टि पर गौर करें तो इसमें भी विविधताएँ दिखाई देती हैं। यहाँ की कुछ जातियाँ एवं धार्मिक समूह शाकाहारी हैं तो कुछ मांसाहारी। आजकल तो एक ही जाति व धर्म के लोगों में भी खान पान भिन्नता देखने को मिलती है। यहाँ तक कि खान पान के तरीकों में भी भिन्नता है। तो जब कभी हम सांस्कृतिक विविधता की बात करते हैं तो सांस्कृतिक यानी संस्कृति के अनेक तत्व हैं। उनमें खान पान भी है, उनमें वेशभूषा भी है, उनमें परिवार और विवाह भी, ये सारे उसके तत्व हैं। तो इन सब की बात करें तो यहाँ पर हमको विविधताएँ विविधताएँ देख दिखाई देती हैं। जैसे हमारे यहाँ पर जब खान पान की बात करते हैं तो खान पान के तरीके अलग अलग हैं। खान पान में पदार्थ अलग अलग प्रकार के हैं। जैसा मैंने अभी बताया कि राजस्थान में बाजरी अधिक खाते हैं तो गुजरात में दाल और तुअर की दाल अधिक खाते हैं। तो अगर हम साउथ में जाएँगे तो वहाँ पर चावल के साथ साथ नारियल की प्रिपरेशन अधिक होगी, यानी अलग अलग। और अगर बंगाल में जाएँ तो वहाँ चावल के साथ मछली अधिक खाई जाती है। तो ये सब खान पान के पदार्थों की विविधता को दर्शाता है कि यहाँ पर खान पान के तरीके अलग अलग हैं। कोई ज़मीन पर पालथी मारकर बैठकर खाना खाता है तो कोई खड़े खड़े खाना खाना पसंद करता है, तो कोई डाइनिंग टेबल पर बैठकर, कोई हाथ से खाना खाना चाहता है तो कोई कांटे और छुरी का प्रयोग करता है। तो ये सब खान पान की विविधताओं को दर्शाता है और साथ में वेशभूषा की भी भिन्नताएँ हैं। वेशभूषा में हम तुरंत पहचान लेते हैं कि यह किस राज्य की या किस भूभाग की वेशभूषा है। राजस्थान के गाँव में धोती और कुर्ता और सर पर पगड़ी यहाँ की अपनी पहचान है। तो गुजरात में भी धोती है, लेकिन उसके पहनने का तरीका अलग है, पगड़ी के बांधने का तरीका अलग है ना। उन सब की प्रथाओं में वेशभूषा की भी भिन्नता को दिखाई हम देख सकते हैं। महिलाओं की साड़ी को देखें तो राजस्थान में घाघरा और कांचली और ओढ़नी, तो गुजरात में साड़ी पहनने का तरीका महाराष्ट्र की साड़ी से भिन्न है। और महाराष्ट्र की साड़ी पहनने की जो कला है वो दक्षिण भारत की साड़ियों से भिन्न है। यानी अलग अलग भूभाग में अलग अलग प्रकार की वेशभूषा है। यानी इन सब बातों को हम लेते हैं हमारी संस्कृति में कितनी भिन्नताएँ हैं। ठीक उसी प्रकार जैसे इंद्रधनुष में सात रंग हैं, लेकिन जब उसको एक साथ देखते हैं वो सफ़ेद रंग, और जैसे ही सूर्य की किरणें पड़ती है वो सात रंगों में विभाजित हो जाती है। उसी प्रकार की सप्तरंगी रूप लिए हुए है भारतीय संस्कृति, जिसकी विविधता में ही विविधता दिखाई देती है। विभिन्न क्षेत्रों में कला, संगीत एवं नृत्य में भी विविधताएँ दिखाई पड़ती हैं। कहीं पर कोई शैली प्रचलित है तो कहीं अन्य शैली। यहाँ मंदिरों, मस्जिदों, चर्चों तथा स्तूपों आदि में कला की भिन्नता का आसानी से पता लगाया जा सकता है। यानी जब हम कला की बात करते हैं, संगीत की बात करते हैं, तो राजस्थान का अपना अलग नृत्य है जिसे हम घूमर कहते हैं। गुजरात का अपना अलग नृत्य है जिसको हम गरबा कहते हैं। यानी अलग अलग राष्ट्रों की अलग अलग कला और संस्कृति, अलग अलग नृत्य हैं। इसके साथ साथ वहाँ की जो कलाकृतियाँ हैं उनमें भी भिन्नताएँ हैं।
जैसे हम यहाँ के मंदिरों को देखते हैं तो बाहर से ही पता लग जाएगा कि ये मंदिर है, बाहर से ही पता लग जाएगा कि ये मस्जिद है या ये चर्च है या ये गुरुद्वारा, यानी उनकी कला और कलाकृति दोनों ही अलग-अलग रूप में हमें दिखाई देती है। इस आधार पर हम कह सकते हैं कि भारतीय समाज में कला, संगीत, नृत्य और जो आर्किटेक्ट है वो सब अलग-अलग प्रकार के हैं जो विविधता को दिखाते हैं। इसके साथ-साथ यहाँ संगीत नृत्य के संबंध में भी दृष्टिगत होती है। विभिन्न भागों के लोगों में विश्वासों, नैतिकता संबंधी धारणाओं और वैवाहिक एवं अन्य निषेधों में भी काफ़ी भिन्नता दिखाई देती है। परिवारों में भी कहीं मातृसत्तात्मक तो कहीं पर पितृसत्तात्मक, कहीं एक विवाह, कहीं बहुपत्नी विवाह, कहीं बहुपति विवाह के रूप में भी दिखाई देता है। यानी यहाँ पर विश्वास की बात करें तो विश्वासों में भी हमको भिन्नता दिखाई देती है। परिवार और विवाह के अलग-अलग अपने नियम हैं। परिवारों की बात करें तो कहीं पर एकाकी परिवार है तो कहीं पर संयुक्त परिवार है तो कहीं पर विस्तृत परिवार है। एकाकी में पति पत्नी और उसके अविवाहित बच्चे रहते हैं। संयुक्त में तीन या तीन से अधिक पीढ़ियों के लोग एक छत के निवास निवास करते हैं, एक ही रसोई से पका हुआ भोजन ग्रहण करते हैं और सबसे बड़ी आयु का व्यक्ति उसका मुखिया होता है। और जब हम एक्सटेंडेड फैमिली, विस्तृत परिवार की बात करते हैं तो वहाँ पर एक कबीले की तरह वैवाहिक और रक्त संबंधी सब एक साथ निवास करते हैं। तो इस प्रकार के रूप हमें परिवार में देखने को मिलते हैं। कहीं पर परिवार में माता की सत्ता है तो उसमें मातृ सत्तात्मक परिवार कहते हैं, कहीं पर यह पितृ सत्तात्मक के रूप में है जहाँ पिता की सत्ता है। और वंश के आधार पर भी हम कहीं मातृवंशीय परिवार की बात करते हैं, कहीं पर पितृवंशीय परिवार की बात करते हैं। और जब हम स्थानों की बात करते हैं तो पितृस्थानीय, मातृस्थानीय, मामा स्थानीय, द्विस्थानीय और नाटो स्थानीय, यानी अलग-अलग प्रकार के नाम से हम बता सकते हैं कि यहाँ पर परिवारों में भी कितनी भिन्नताएँ हैं और विवाह का रूप भी यहाँ अलग-अलग है और विवाह के जो रीति रिवाज हैं उनमें भी हमको भिन्नता दिखाई देती है। कहीं पर विवाह शाम को गोधूली के बाद होते हैं तो कहीं पर विवाह दिन में होते हैं, कहीं पर ये चार फेरे के रूप में है तो कहीं पर यह शब्दपति के रूप में है। यानी सब अलग-अलग प्रकार के नियम, अलग-अलग प्रकार की प्रथाएं, परंपराएं विवाह में देखने को मिलती है। कहीं पर एक विवाह की प्रथा है जहाँ एक स्त्री और एक पुरुष विवाह करके परिवार बसाते हैं, तो कहीं पर बहुपत्नी विवाह की प्रथा है जहाँ पर एक पुरुष एक से अधिक स्त्रियों से विवाह करता है और वो दो प्रकार के हो सकते हैं, वो सारी स्त्रियां बहनें भी हो सकती हैं और बहनें नहीं भी हो सकती हैं। और कहीं पर यह बहुपति विवाह के रूप में है, पॉलीएंड्री टाइप ऑफ मैरिज, जिसमें एक स्त्री एक से अधिक पुरुषों से विवाह करती है, जहां भ्रातृक बहुपति विवाह भी है और अभ्रातृक बहुपति विवाह भी है। भ्रातृक बहुपति विवाह में जब एक स्त्री एक पुरुष से विवाह करती है तो उसके जितने छोटे भाई हैं वो सब साइमल्टेनियसली उस स्त्री के पति बन जाते हैं, वो भ्रातृक बहुपति विवाह है। और कई जगह ऐसी भी स्थिति है जहाँ पर एक स्त्री एक पुरुष से विवाह करती है, कुछ समय बाद किसी दूसरे पुरुष से, और वो आपस में भाई नहीं होते, वो अभ्रातृक बहुपति विवाह। तो अलग अलग प्रकार के विवाह के रूप भी हमें दिखाई देते हैं। उस आधार पर हम कह सकते हैं सांस्कृतिक भिन्नताएँ ही भिन्नताएँ हैं। इसके साथ जनसंख्या विविधताएँ भी हैं, डेमोग्राफिक डाइवर्सिटीज़ भी हैं। भारत विभिन्न प्रजातियों का अजायब घर है। यहाँ प्रमुख रूप से द्रविड़ और आर्य प्रजातीय समूहों के लोग अधिक पाए जाते हैं। यहाँ देश के पूर्वी भागों में मंगोलॉइड प्रजाति के लोग भी निवास करते हैं। यहाँ समय समय पर अनेक प्रजातीय समूहों जैसे सिथियंस, ग्रीक, शक, हूण, कुषाण, यवन आदि आक्रमणकारियों के रूप में आए और धीरे धीरे भारतीय समाज में घुल मिल गए। यहाँ प्रजातीय मिश्रण भी काफ़ी हुआ। के एस सिंह ने पीपल्स ऑफ इंडिया प्रोजेक्ट में कहा कि हिंदू जनसंख्या के बहुत बड़े भाग में मेडिटेरियन तत्व बहुलता से पाए जाते हैं। अनुसूचित जातियों में मेडिटेरियन के साथ साथ ऑस्ट्रेलियाइड तत्व भी पाए जाते हैं। अनुसूचित जनजातियों में जो भारत के मध्य एवं दक्षिण में रहती हैं, उनमें प्रोटो ऑस्ट्रेलियाइड तत्वों की प्रधानता है। यही कारण है कि यहाँ काले, गोरे और पीले रंग के लोग मिलते हैं। तो जब हम भारतीय समाज की जनसंख्या पर नज़र डालते हैं तो हमको यहाँ पर अलग-अलग रंग रूप के लोग मिलते हैं, जिन्हें हम प्रजातीय विशेषताओं के साथ संबोधित करते हैं। और जब हम प्रजाति की बात करते हैं तो प्रजाति व्यक्तियों का वह समूह है जिनकी अपनी शारीरिक बनावट होती है, अपनी शारीरिक विशेषताएँ होती हैं, जो पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित होती हैं, जिन पर पर्यावरण का प्रभाव नहीं पड़ता, वह एक प्रजाति कहलाती है। लेकिन आज आधुनिकीकरण, पश्चिमीकरण, यातायात के साधनों के कारण प्रजातीय मिश्रण होने लगा है। रेशियल मिक्सचर, कोई शुद्ध प्रजाति नहीं है। फिर भी प्रजातियों की बात हम करते हैं तो कुछ काली प्रजाति के लोग हैं, कुछ गोरी प्रजाति के हैं, तो कुछ पीले रंग के भी हैं। ये रंग जो है वो चमड़ी का है, ये बदल नहीं सकता। इसलिए हम कहते हैं कि ये प्रजातीय तत्व भी हमको भिन्नता के रूप में, जैसे हम राजस्थान में देखते हैं तो मैदानी इलाका है, यहाँ पर रहने वाले लोग लंबी हाइट के होंगे, उनकी लंबाई अधिक होगी, नाक तीखा होगा, और जैसे जैसे हम पहाड़ से, जैसे जब मैदान से पहाड़ की ओर जाएँगे, लोगों की हाइट कम होती जाएगी और नाक भी चपटी होती जाएगी। ये सारे जो करेक्टर हैं ये प्रजातीय तत्व हैं। कश्मीर में जहाँ ठंड बहुत अधिक पड़ती है वहाँ के लोग गोरे होंगे, और हम ऊपर से नीचे कन्याकुमारी की ओर जाएँगे वहाँ पर गर्मी बहुत अधिक है तो वहाँ के लोग काले होंगे। तो जलवायु का भी प्रभाव हमारे शरीर की बनावट पर प्रभाव पड़ता है, और उसको देखते हैं हम कहते हैं यहाँ शारीरिक बनावट भी भिन्नता लिए हुए है, जो कि प्रजातीय भिन्नता को दिखाती है।
इसके साथ साथ क्षेत्रीय विविधताएँ भी यहाँ पर है। भारत एक ऐसा विशाल देश है जिसमें विविधताओं के कारण प्रत्येक क्षेत्र में समान आधार पर समाज व्यवस्था का निर्मित होना साधारणतया संभव नहीं हो पाता। यहाँ उत्तर एवं दक्षिण तथा पूर्व एवं पश्चिम के बीच हजारों मीलों का फासला है। यहाँ उत्तर में पहाड़ है तो दक्षिण में समुद्र तट, पश्चिम में ही एक और गंगा यमुना का उपजाऊ मैदान है। तो पहाड़ी, पठारी या जंगली प्रदेश में भी जहाँ लोगों को अपनी आजीविका कमाने के लिए कठोर मेहनत करनी पड़ती है, ये सभी क्षेत्रीय विविधताएँ हैं जो भारत में दिखाई देती हैं। जैसा कि मैंने बताया था अभी कि जलवायु की जब भिन्नताएँ की बात करते हैं तो यहाँ पर हम देखते हैं कश्मीर में बहुत अधिक बर्फ़ गिरती है, वर्ष के आठ से नौ महीने वहाँ बर्फ़ गिरती है। तो दक्षिण में जाएँगे तो वहाँ वर्ष भर गर्मी का प्रकोप है और राजस्थान में धूल भरी आंधियाँ चलती हैं तो पूर्वोत्तर राज्यों में बहुत अधिक बरसात होती है और नौ महीने बरसात होती है। ऐसा भौगोलिक क्षेत्र जो है ये विविधता ही विविधता दिखाता है। और जब हम उत्तर प्रदेश और राजस्थान और मध्य प्रदेश के उपजाऊ भूमि की बात करते हैं, जहाँ नदियों का बहाव है वहाँ पर बहुत अधिक फसल होती है, जहाँ पर पहाड़ पर रहने वाले हैं वो अनेक प्रकार की विपत्तियों का सामना करना पड़ता है उनको। ये सारी की सारी जो विविधताएँ हैं ये हमको भारतीय समाज में दिखाई देती है। एक और विविधता की बात करें तो वह है राजनीतिक विविधता या पॉलिटिकल डाइवर्सिटीज़। भारत एक संसदीय लोकतांत्रिक राष्ट्र है जहाँ लोकसभा एवं राज्यसभा का गठन है। राज्यों की विधानसभा व विधान परिषद हैं जिनमें चुनाव जीतकर आते हैं। प्रारंभ में उन्नीस सौ इक्यावन में तो मोटे तौर पर कांग्रेस पार्टी ही सबसे बड़ी पार्टी थी, लेकिन 1977 के बाद परिदृश्य बदला और अनेक राजनीतिक दलों का प्रादुर्भाव हुआ, जिनमें कुछ राजनीतिक दल राष्ट्रीय स्तर के तथा कुछ राज्य स्तर के विकसित हुए, जिनमें सदस्यों के अलग-अलग विचारधाराएँ देखने को मिलती हैं। उस रूप में यहाँ राजनीतिक विविधताएँ ही विविधताएँ हैं। जब हम पॉलिटिकल डाइवर्सिटीज़ की बात करते हैं तो भारत एक ऐसा लोकतांत्रिक राष्ट्र है जहाँ पर अनेक राजनीतिक दल हमें दिखाई देते हैं। इन राजनीतिक दलों के अपने अपने अलग-अलग उद्देश्य हैं, उनकी अलग-अलग अपनी पहचान है, उनके अलग-अलग मोटो हैं और अलग-अलग भावनाओं से लोगों को प्रेरित करते हैं और उन सब का एक उद्देश्य है कि राजनीतिक सत्ता को हड़पना है। उस रूप में हम देखें तो यहाँ अनेक विविधताएँ राजनीतिक दलों में। जैसे पहले तो हम बात करते थे आज़ादी के समय एक कांग्रेस पार्टी सबसे बड़ी पार्टी थी, लेकिन नाइनटीन नाइन्टी, 1977 के बाद यहाँ पर उस तरह का रूप भी उभरा कि अनेक रीजनल पार्टीज भी विकसित हो गई। कुछ राज्य स्तर की पार्टियाँ हैं, कुछ राज्य स्तर के साथ साथ राष्ट्रीय स्तर की पार्टियाँ हैं, जिनके अपने अपने उद्देश्य हैं और उसी उद्देश्यों की पूर्ति के लिए उन पार्टियों का गठन किया गया है। उस आधार पर हम देखें तो यहाँ पर पॉलिटिकल डाइवर्सिटीज़ ही डाइवर्सिटीज़ हैं, यानी विविधताएँ ही विविधताएँ हैं। तो भारत एक ऐसा देश है जहाँ पर हमको अनेक प्रकार की विविधताएँ दिखाई देती हैं।
तो इन सारी बातों को हम सारांश के रूप में जब कहना चाहें कि किस तरह की विविधताएँ हैं तो भारत एक विशाल लोकतांत्रिक राष्ट्र है जो पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण चारों दिशाओं में फैला हुआ है। यहाँ की कुल जनसंख्या 2011 की जनगणना के आधार पर एक करोड़ थी, जो 2019 में एक करोड़ के आसपास हो गई। भारत की अनेक विशेषताओं में से एक प्रमुख विशेषता है विविधता में एकता। ऊपरी तौर पर नज़र डालें तो उसमें हमें भिन्नता ही भिन्नता दिखाई देती है, लेकिन इसकी गहराई में जाकर देखें तो ऐसा प्रतीत होता है कि इन भिन्नताओं में भी एकता के दर्शन होते हैं। इन विविधताओं में प्रमुख विविधता धर्म संबंधी विविधता, भाषा संबंधी विविधता, वेशभूषा संबंधी विविधता, प्रजातीय विविधता, भौगोलिक विविधताएँ, जलवायु तथा राजनीतिक विविधताएँ ही विविधताएँ हैं। यहाँ अलग अलग जातियों के लोग भी निवास करते हैं। इस देश का भौगोलिक हुलिया बड़ा विचित्र है। उसका फैलाव दक्षिण से उत्तर तक 3200 किलोमीटर, इसका पूर्व क्षेत्र पहाड़ों और समुद्र सहित बत्तीस लाख अस्सी हज़ार चार सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर है। इस देश के हर स्तर पर विविधताएँ ही विविधताएँ दृष्टिगत होती हैं। तो जब हम भारतीय समाज की संस्कृति पर नज़र डालते हैं तो हमको लगता है कि भारत में विविधताएँ विविधताएँ हैं, चाहे वो विविधताएँ जाति के स्तर पर हों या अनेक जातियों के लोग हैं। सांस्कृतिक दृष्टि की बात करें तो यहाँ पर उनकी प्रथाएँ अलग अलग हैं, परंपराएँ भिन्न भिन्न हैं, उनके मूल्य अलग अलग हैं, उनका खान पान का तरीका अलग है, उसका पहनावा अलग, ये सारी विविधताओं को दर्शाता है। और उसके साथ साथ यहाँ प्रजातीय विविधताएँ भी हैं। कोई काली प्रजाति के लोग हैं, कोई गोरी प्रजाति, कोई पीली प्रजाति के लोग हैं, तो इनका अलग अलग शारीरिक बनावट, उनका ढांचा है। इसके साथ साथ यहाँ राजनीतिक विविधताएँ भी हैं, यानी यहाँ पर अलग अलग राजनीतिक विचारधारा के लोग निवास करते हैं, जो अधिक से अधिक अपनी विचारधारा से लोगों को जोड़ने का काम करते हैं। यहाँ पर जलवायु की विविधताएँ हैं, कहीं पर बहुत अधिक बरसात है तो कहीं पर बहुत अधिक गर्मी है। इन सारी बातों को हम देखते हैं तो ऊपर से ऐसा लगता है कि भारत विविधताओं का देश है, लेकिन उसकी गहराई में जाकर अगर हम नज़र डालें तो हमको लगता है कि यहाँ पर विविधता में भी एकता के दर्शन होते हैं और उसी एकता से ये पूरा भारत एक राष्ट्र है। और कश्मीर से कन्याकुमारी तक रहने वाला व्यक्ति ये कहता है मैं भारतीय हूँ, और चाहे राजस्थान और गुजरात के रण प्रदेश से पूर्वोत्तर राज्य में रहने वाला व्यक्ति कहता है मैं भारत का निवासी हूँ। यह जो पहचान है ये भारत की विविधता में एकता के दर्शन कराती है।